नमस्कार, मैं कविता उनियाल, आप देख रहे हैं media today TV. तुर्की के राष्ट्रपति रजब तैयब एर्दोगान ने संयुक्त राष्ट्र महासभा में एक बार फिर से कश्मीर का मुद्दा उठाया है। एर्दोगान इससे पहले भी कई बार संयुक्त राष्ट्र में कश्मीर का मुद्दा उठा चुके हैं, लेकिन भारत ने हर बार तुर्की के राष्ट्रपति की UN में बयानबाजी की कड़ी आलोचना की है। भारत शुरू से ही कश्मीर मुद्दे को आपसी मामला बताता आया है और किसी तीसरे पक्ष की दखल अंदाजी का विरोध किया है। इसके बाद भी एर्दोगान बाज नहीं आते और वो अंतर्राष्ट्रीय मंच पर कश्मीर का मुद्दा उठाते रहते हैं। अभी कुछ दिन पहले ही तैयब एर्दोगान खास मेहमान बनकर शंघाई सहयोग संगठन की बैठक में पहुंचे थे, जहां उनकी मुलाकात नरेंद्र Modi से हुई थी। Modi के साथ मुलाकात के बाद ऐसा लग रहा था कि एर्दोगान भारत के साथ रिश्ते मजबूत करना चाहते हैं और भविष्य में कश्मीर के मुद्दे को नजरअंदाज करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। चार दिन बाद ही एर्दोगान ने UN पहुंचकर एक बार फिर से कश्मीर का मुद्दा उठाया और भारत को हैरत में डाल दिया। एर्दोगान ने संयुक्त राष्ट्र में क्या कहा, पूरा मामला मैं आपको विस्तार से बताऊंगी। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तुर्की के राष्ट्रपति रजब तैयब एर्दोगान ने संयुक्त राष्ट्र महासभा को संबोधित करते हुए एक बार फिर से कश्मीर का मुद्दा दुनिया के सामने उठाया है। एर्दोगान ने कहा है कि भारत और पाकिस्तान 75 साल पहले अपनी संप्रभुता और स्वतंत्रता कायम करने के बाद भी शांति कायम नहीं कर पाए, जो दुर्भाग्यपूर्ण है। हम कश्मीर में स्थायी शांति और समृद्धि कायम होने की आशा और कामना करते हैं। एर्दोगान के अलावा तुर्की के दूसरे नेता भी कई बार कश्मीर का जिक्र कर चुके हैं। एर्दोगान एक बार नहीं कई बार संयुक्त राष्ट्र में कश्मीर मुद्दे को उठा चुके हैं, जिसके बाद भारत और तुर्की के बीच रिश्तों में तनाव भी पैदा हुआ। भारत कई बार एर्दोगान के बयानों पर ऐतराज जता चुका है। भारत कह चुका है कि तुर्की को दूसरे देशों की संप्रभुता का सम्मान करना चाहिए। यही कारण है कि दुनिया भर की यात्रा करने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने आज तक तुर्की की यात्रा से परहेज किया है। एर्दोगान ने उज्बेकिस्तान की राजधानी समरकंद में हुई एससीओ की बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi से मुलाकात की थी। इस मुलाकात के बाद यह आशा जताई जा रही थी कि भारत और तुर्की के बीच द्विपक्षीय संबंधों में सुधार होगा। दोनों नेताओं की मुलाकात ने भी पूरी दुनिया को चौंका दिया था, लेकिन इस मुलाकात के चंद दिनों बाद ही कश्मीर को लेकर एर्दोगान के बयान से दोनों देशों के बीच तनाव और ज्यादा बढ़ सकता है। आपको बता दें, तुर्की के राष्ट्रपति तैयब एर्दोगान खुलकर पाकिस्तान का समर्थन करते हैं। पिछले साल जब संयुक्त राष्ट्र महासभा का आयोजन किया गया था, तब भी एर्दोगान ने कश्मीर का मुद्दा उठाया था और कश्मीर पर पाकिस्तान का हक बताया था। एर्दोगान ने यह भी कहा था कि कश्मीर का मुद्दा तुर्की के लिए उतना ही महत्वपूर्ण है जितना पाकिस्तान के लिए है। आपको बता दें, तुर्की और पाकिस्तान एक दूसरे पर आंख मूंद कर भरोसा करते हैं। हाल ही में जब ग्रीस के साथ भूमध्य सागर में विवाद हुआ, तब पाकिस्तान ने खुलकर तुर्की का समर्थन करने का ऐलान किया था। पाकिस्तान ने तुर्की के पक्ष में अपनी नौसेना को भी युद्ध अभ्यास के लिए भेज दिया था। इसके बदले में तुर्की कश्मीर मुद्दे पर पाकिस्तान का खुला समर्थन करता है। अब एक बार फिर से एर्दोगान ने कश्मीर मुद्दा UN में उठाया है। आपकी इस खबर पर क्या राय है, मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। अब मिलेंगे अगली खबर के साथ। शुक्रिया।